मंत्री मल्ला रेड्डी ने कैसीनो मामले में ईडी की तलाशी के दौरान माधव रेड्डी कार पर स्टिकर दिखाई देने पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि उनका माधव रेड्डी से कोई संबंध नहीं है। उन्होंने यह टिप्पणी बोडुपल सरकारी जिला परिषद स्कूल के छात्रों को किताबें सौंपने के बाद कही है। उन्होंने कहा है कि माधव रेड्डी की कार पर लगा स्टिकर उन्हीं का है। यह मार्च 2022 का है। यह तीन महीने पहले निकालकर बाहर फेंक दिया गया था। इसे किसी के लगाने पर उनसे इसका कोई संबंध नहीं है। इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हालांकि ईडी ने कैसीनो मामले की जांच के दौरान चिकोटी प्रवीण और माधव रेड्डी के मकानों की तलाशी ली गई है। जांच में पाया गया है कि दोनों तेलुगु राज्यों की कई हस्तियां इन दोनों के संपर्क में थी, जबकि माधव रेड्डी द्वारा इस्तेमाल किया गया स्टिकर विधायक का था। इसे मल्ला रेड्डी से संबंधित पाया गया है। इस पर यह संदेह व्यक्त किया गया है कि माधव रेड्डी और मंत्री मल्ला रेड्डी के बीच संबंध हो सकते हैं। इसी संदेह के बारे में मल्ला रेड्डी ने सफाई दी है। कैसीनो मामले में प्रवर्तन निदेशालय ईडी की जांच पूरी हो गई है। अधिकारियों ने सुबह तक चिकोटी प्रवीण और माधव रेड्डी के मकानों सहित सभी आठ इलाकों में तलाशी अभियान चलाया। सैदाबाद, बोइनपल्ली और कड़ताल में करीब 20 घंटों तक तलाशी अभियान जारी रहा। ईडी अधिकारियों ने प्रवीण के मकान से मोबाइल, लैपटॉप और कई दस्तावेज जब्त किए हैं। चिकोटी प्रवीण ने अधिकारियों को बताया है कि उसने नेपाल में कानूनी रूप से कैसीनो का आयोजन किया था। हालांकि लैपटॉप में कई संदिग्ध लेन देन रिकॉर्ड है, इसीलिए ईडी उनसे पूछताछ कर रही है। अधिकारियों ने पंटर्स के साथ हुए कई लेन देन की जानकारी चिकोटी प्रवीण से जुटाई है। हवाला के रूप में किए गए भुगतान की भी गहराई से जांच की जा रही है। पूर्व विधायक एवं बीजेपी नेता एनवीएसएस प्रभाकर ने कहा है कि गलत फैसलों और टीआरएस सरकार के अक्षम शासन के कारण भारी बारिश से हैदराबाद में बाढ़ आई है। उन्होंने कहा है कि शहर में जगह-जगह जमीन हथियाने के कारण बाढ़ का पानी उन सड़कों तक पहुंच जाता है जहां कम बारिश हुई है। केसीआर और केटीआर ने हैदराबाद की ब्रांड इमेज को तोड़ा है। हैदराबाद में एक और सपना सच होने जा रहा है। इसे पूरा करने के उद्देश्य से कमांड कंट्रोल रूम बनाया जा रहा है। सीएम केसीआर ने अगस्त को सीसीसी का शुभारंभ करेंगे। कमांड कंट्रोल सेंटर को अत्याधुनिक तकनीकी के साथ प्रतिष्ठित बिल्डिंग के रूप में डिजाइन किया गया है। सात साल से निर्माणाधीन भवन का काम लगभग पूरा हो चुका है। हालांकि मंत्री वेमुला प्रशांत रेड्डी, विधायक जीवन रेड्डी, डीजीपी महेंद्र रेड्डी और सिटी सीपी आनंद ने निर्माण कार्यों का निरीक्षण किया है। अधिकारियों को जल्द से जल्द काम पूरा करने के आदेश दिए गए हैं। हालांकि पुलिस कमान कंट्रोल सेंटर भवन एक लाख बारह हजार सतहत्तर स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में बनाया जा रहा है। इस सेंटर के कार्यान्वयन पर राज्य का एक एक इंच 360 डिग्री में पुलिस की रडार पर रहेगा। राज्य के किसी भी कोने में कुछ भी घटना होती है तो उसे एक पल में देखा जा सकता है। कमांड कंट्रोल सेंटर में ए, बी, सी और डी नाम के चार टावर है। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का दौरा आम जनता भी कर सकती है। लोगों को इस 19 मंजिला इमारत की चौदहवीं और पंद्रहवीं मंजिल तक जाने की ही अनुमति है। वहां से आप शहर देख सकते हैं, लेकिन इसके लिए चार्ज लिया जाएगा। इसके अलावा उन्हें छठी मंजिल पर स्थित कमांड कंट्रोल सेंटर में जाकर बाहर से पुलिस की कार्रवाई देखने का मौका दिया जाएगा। मंत्री केटीआर ने ट्वीट किया है कि भले ही तेलंगाना के लोग देश की आबादी के केवल दो दशमलव पाँच फीसदी है, लेकिन वे देश की जीडीपी में पाँच फीसदी का योगदान दे रहे हैं। उन्होंने व्यंग करते हुए कहा है कि डबल इंजन की शक्ति के बारे में केवल बातों में कहना नहीं होता है, हाथों में दमखम होना चाहिए शक्ति दिखाने के लिए। अगर बीजेपी का दोहरा इंजन शब्दों में है तो हम इसे अपने हाथों से दिखा रहे हैं। इन गणनाओं के अनुसार हम पहले से ही दोहरे इंजन की शक्ति के रूप में काम कर रहे हैं, जबकि तेलंगाना राज्य राष्ट्र के लिए गर्व का स्थान रखता है। अग्रणी महिला मंच का तीज राखी मेला धूमधाम से संपन्न हुआ। इस अवसर पर महिलाओं के लिए विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जो कार्यक्रम बहुत ही सफल रूप से संपन्न हुआ। अग्रणी महिला मंच की अध्यक्षा सुमन भुवानिया ने बताया कि मंच की स्थापना के चार साल बीत चुके हैं। इन चार सालों में अग्रणी महिला मंच तेजी से विकास किया है और समाज के सदस्य लगातार इस मंच से जुड़ रहे हैं। मंच की ओर से विभिन्न अवसरों पर सामाजिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन कर रही है। इसी के संदर्भ में मंच द्वारा 21 जुलाई 2022 को मोइनाबाद स्थित गायत्री माता मंदिर और भगवान बालाजी मंदिर में पूरे हर्षोल्लास के साथ सावन की सैर कार्यक्रम का आयोजन किया। सत्ताईस जुलाई 2022 को हिमायत नगर स्थित इटिकियाला अशोक रेसिडेंसी में 35 प्रकार के स्टॉल जैसे फूड, राजस्थानी कलाकारी, कपड़ों के स्टॉल आदि लगाए गए।
कि तीज मेला भव्य रूप से मनाया जा रहा है, जिसमें हम सभी बहनें, जिसमें सुमन भुवानिया ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करती है। ये सुमन भुवानिया है, ये अपने सिंगल लेडीज़ का entertainment करना, ये लेडीज़ को आगे लाने का कार्यक्रम कर रही है, जो इनका पूरा साथ देते रहते हैं। आज यहाँ पर कई तरह के गेम्स खेले गए, रैंप वॉक किया गया, डांस किया गया, मेहंदी लगाई गई, सभी बहनों को बहुत ही आनंद आया।
मैं आगे भी प्रोग्राम्स ऐसा ही ऑर्गेनाइज करती हूँ। ऐसा तो अग्रणी महिला मंच को खोल के चार साल हो गए। 2018 में मैं ओपनिंग करी थी, 25 लेडीज से शुरू करी थी, आज मेरे पास 250 मेंबर्स है।
ये स्टॉल्स वगैरह आगे आने के लिए तीज एंड राखी मेले के हिसाब से लगाई हूँ। प्लेस नहीं मिलने की वजह से मैं यहाँ पे कर रही हूँ और आगे और बड़े लेवल पे प्रोग्राम्स करना है मुझे। ले हिंदुस्तान की लेडीज किससे भी कम नहीं है, ये दिखाना है।
जैसा कि आप लोग यहाँ चाहते हैं कि हिंदी का क्षेत्र आगे आए, हम महिलाएं जो हिंदू है और हिंदी भाषा में ही ज़्यादा बात करते हैं, अंग्रेजी कम आती, वैसी महिलाएं भी यहाँ पर काफ़ी आती है और अपने आप को डेवलप करने की काफ़ी कोशिश करती है।
राज्य योजना आयोग के उपाध्यक्ष विनोद कुमार ने केंद्र से तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में विधानसभा सीटें बढ़ाने की मांग की है। इस बात को याद दिलाया गया है कि जम्मू और कश्मीर में विधानसभा सीटों को अनुच्छेद 170 में संशोधित किए बिना बढ़ा दिया गया। इस नीति को तेलुगु राज्यों में भी लागू करने का अनुरोध किया गया। इस संबंध में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखा गया है। उन्होंने सवाल पूछा कि जम्मू कश्मीर के लिए अलग न्याय और तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के लिए अलग न्याय क्यों? राज्यसभा में सीटों में वृद्धि पर बीजेपी सदस्य जीवीएल नरसिम्हा राव के सवाल को गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय द्वारा दिए गए जवाब के विनोद कुमार गलत कहा। वे केंद्र के इस रवैये का कड़ा विरोध करेंगे। वहीं सीटों की वृद्धि पर फैसला 2031 के बाद ही लेने के निर्णय का विरोध किया जाएगा। उन्होंने तेलुगु राज्यों के साथ भेदभाव करने के लिए केंद्र की आलोचना की है। अग्रवाल समाज तेलंगाना की हैदरगुड़ा शाखा एवं वैभव नारी शक्ति तथा युवा शक्ति शाखा के संयुक्त तत्वावधान में मोंडा मार्केट स्थित Ashrita home for boys government primary school के बच्चों में जरूरी पाठ्यक्रम सामग्री वितरित की गई। इसमें पाठ्य पुस्तक, नोटबुक्स, स्टेशनरी, स्कूल बैग आदि शामिल है। कार्यक्रम के दौरान बच्चों में फल भी बांटे गए। बच्चों के मनोरंजन हेतु विभिन्न खेलकूद का आयोजन किया गया। इस अवसर पर वैभव नारी शक्ति शाखा की अध्यक्ष सतवंती सरायवाला, अग्रवाल समाज हैदरगुड़ा शाखा के मंत्री महेश कनोडिया, राजकुमार सरायवाला व अन्य उपस्थित थे। पूर्व पीसीसी प्रमुख पोन्नाला लक्ष्मैया ने कहा है कि उनका जीवन प्राणहिता के लिए दांव पर लगा है। उन्होंने अनुभवहीन और अहंकारी व्यक्ति के रूप में केसीआर की आलोचना की है। उन्होंने कल्वकुंटला परिवार पर परियोजनाओं के लिए कमीशन लेने का आरोप लगाते हुए आलोचना की है। उन्होंने सवाल पूछा कि क्या कालेश्वरम परियोजना का पानी लोगों के लिए फायदेमंद है। पोन्नाला ने केसीआर को इसे साबित करने की चुनौती दी है। उन्होंने कहा है कि केसीआर द्वारा कालेश्वरम योजना इतिहास के पन्नों पर बेकार योजना होगी।
अपने निजी फायदे के लिए इस परियोजना का समझौता किया गया है। इस योजना से अन्य राज्यों को फायदा होगा। उन्होंने सवाल किया है कि क्या केसीआर मल्लाना सागर में 50 टीएमसी पानी का जल भराव कर सकेंगे? क्या उनमें यह हिम्मत है? उन्होंने आक्रोश व्यक्त करते हुए कहा है कि डिजाइन की खामियां उजागर होगी, इस डर से परियोजना के पास किसी को नहीं जाने दिया जा रहा है। उन्होंने सवाल पूछा कि क्या हम प्रोजेक्ट के पास बम लगाने जा रहे हैं? केसीआर द्वारा जो प्रोजेक्ट किया जा रहा है उसके बारे में किसी से भी पूछा नहीं जा रहा है। हालांकि पानी के लिए तेलंगाना कांग्रेस ने हमेशा संघर्ष किया है। यह कांग्रेस का इतिहास है। हम कांग्रेस के कार्यकाल के दौरान बनाई गई परियोजनाओं और टीआरएस के कार्यकाल में बनाई जा रही परियोजनाओं के बीच फर्क देख सकते हैं।
आज तक कुछ 2000 टीएमसी पानी गोदावरी से समुद्र में चला गया। कालेश्वरम का पंप हाउसेस अंडर फ्लड्स। मैं पहले दिन से बोल रहा हूँ, जो रिडिज़ाइन किया है, जब रिडिज़ाइन किया है केसीआर असेंबली में ऐसा करके बताया था, as if he is the expert in the world. So मैं बोला दिस इज, ये प्रोजेक्ट काम के काम के नहीं, काम में नहीं आता, एक बूंद का पानी भी यूज़ नहीं कर सके तीन साल से। ये कल्वकुंटला फैमिली का कमीशंस के लिए कर दिया है, वो कर दिया, मगर प्रचार करना दूसरा करता है। जो बोलता है वो नहीं करता, जो करता है वो नहीं बोलता। इनएक्सपीरियंस है और एरोगेंस भी है। हा? ऐसे आदमी करे तो आज का देखिए, ये सीज़न में एलएमडी सरप्लस हो रहा, मिड मानेर सरप्लस हो रहा, मगर मल्लन्ना सागर और ये कोंडापोचम्मा उसको फिलअप नहीं कर रहे हैं, वहाँ किसी को ना जाने ही नहीं देते। लास्ट ईयर ब्रिज आया, पानी चले गया, हाँ? तो bad construction and on top of it there is no dam break analysis for these projects. वो मैदान एरिया में आ, कर दिया ये प्रोजेक्ट्स। दुनिया में ऐसे मैदान एरिया में इतने बड़ा बड़ा कैपेसिटी रिजर्वायर्स कोई भी नहीं बनाया। एक ही, it's only possible with KCR.
शहर के दो जलाशयों मूसी नदी में पानी छोड़े जाने से बाढ़ का प्रवाह धीरे धीरे कम हो रहा है। बुधवार की सुबह उफान रही मूसी नदी में जल भराव कम हो रहा है, जबकि चादरघाट के पास पुल के नीचे से नदी का पानी बह रहा है। पुलिस ने जल प्रवाह पर नजर रखी हुई है। तटीय क्षेत्रों में जरूरी व्यवस्था की जा रही है, जबकि मूसाराम बाग में जल भराव कम हो गया है। पानी अब पुल के नीचे से बह रहा है। इसके बावजूद पुलिस ने पाबंदी लगा रखी है। पुलिस का कहना है कि तटीय क्षेत्र के आसपास कूड़ा कचरा मलबा बिखरा हुआ है, उसे हटाने के बाद पुल यातायात को अनुमति दी जाएगी।
मूसी नदी के अलावा दोनों जलाशयों में बाढ़ का इनफ्लो कम हो गया है। उस्मान सागर जलाशय में फिलहाल 3000 क्यूसेक पानी जमा हो रहा है। वहीं अधिकारी 10 गेटों से मूसी नदी में 6090 क्यूसेक पानी छोड़ रहे हैं। उस्मान सागर की पूर्ण जल स्तर क्षमता 1790 फीट है और वर्तमान में पानी 1787.55 फीट है, जबकि 4000 क्यूसेक पानी हिमायतनगर में जमा हो रहा है और 330 क्यूसेक पानी नदी में छोड़ा जा रहा है। हिमायत सागर में वर्तमान जल स्तर 1760.50 फीट है, वहीं अधिकतम जल स्तर क्षमता 1763.50 फीट है। आजकल की व्यस्त जिंदगी में और भी लोग हैं जो हैदराबाद मेट्रो में काम करते हैं। क्या ऐसी मेट्रो अब भी घाटे में चल रही है? जवाब है हाँ। कम से कम घाटे से उभरने के लिए कितना समय लगेगा? व्यापक परियोजना रिपोर्ट के अनुसार इसके छह साल का समय लगने की उम्मीद है। हैदराबाद मेट्रो समेत दक्षिण में मेट्रो ट्रेनों की सभी भविष्यवाणियां गलत साबित हो रही है। उम्मीद के मुताबिक यात्रियों की संख्या कम होने से मेट्रो के निर्माण और रखरखाव के लिए लिया गया कर्ज पर कम से कम ब्याज का भुगतान नहीं कर पाने की स्थिति में मेट्रो को गंभीर दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हैदराबाद मेट्रो के मुनाफे में रहने के लिए रोजाना यात्रियों की औसत संख्या 19 लाख होनी चाहिए। कोविड से पहले वर्ष 2019 से 2020 में दो दशमलव छिहत्तर लाख थी। कोविड के चलते यात्रियों की बढ़ती संख्या अचानक घट गई। 2021 से 2022 में औसत घटकर पैंसठ हजार पर आ गया। भले ही यह हाल ही में बढ़ा हो, लेकिन जब तक यह कई गुना नहीं बढ़ जाता तब तक आर्थिक मुश्किलें दूर नहीं होंगी। स्थायी समिति ने दिल्ली में मेट्रो रेल पर हाल ही में हुई एक बैठक में कहा है कि इस घाटे का कारण अनियोजित डीपीआर अपेक्षित यात्रियों की कमी है। समिति ने बड़ी कमी के रूप में नजदीकी मेट्रो स्टेशनों तक पहुंचने के लिए यात्रा व्यवस्था नहीं है। इसने फास्ट और लास्ट माइल कनेक्टिविटी की अनुमति देने का फैसला किया है। आधार पर ही नई मेट्रो परियोजनाएं और विस्तार शुरू किए जाते हैं। यह डीपीआर में होना जरूरी है। हैदराबाद में हवाई अड्डे तक मेट्रो का विस्तार करने के प्रस्ताव है। कनेक्टिविटी के लिए रायदुर्गम मेट्रो और प्रस्तावित ई बीआरटीएस से जुड़ने की योजना है। इनके अलावा मेट्रो लाइन पर आसपास के स्टेशनों में फीडर सेवाओं को बढ़ाना होगा। संयुक्त जिले में भालुओं का हंगामा खड़ा हुआ है। पालकुर्ती और तोर्रूरू के लोगों के लिए भालू की गतिविधियां समस्या बन गई है।
स्थानीय लोग भालू की गतिविधियों से परेशान हैं, जबकि ये बस्तियों में खुलेआम घूमते हैं। हाल ही में पालाकुर्ती मंडल केंद्र के एससी कॉलोनी में भालू को घूमते हुए देखा गया। भालू पास ही की पहाड़ियों से निकलकर गांव में घुस गया। स्थानीय लोग भयभीत हैं क्योंकि वे बस्तियों के बीच स्वतंत्र रूप से घूमते हैं। हाल ही में पालकुर्ती मंडल के केंद्र में एसी कॉलोनी में घूमते हुए स्थानीय लोगों द्वारा एक भालू को देखा गया था। पता चला कि भालू पास की पहाड़ियों से गांव में घुसा था। स्थानीय लोग वन अधिकारियों से जवाब देने और भालुओं को पकड़ने के लिए वन विभाग के अधिकारियों को जानकारी दी है। देश में एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़े हैं। हालांकि कुछ दिनों पहले इसमें कमी आई थी। पिछले 24 घंटों में तीन दशमलव छियानवे लाख लोगों का कोविड टेस्ट किया गया, जबकि बीस हजार पाँच सौ सत्तावन लोग पॉजिटिव पाए गए। अकेले दिल्ली में एक हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। वहीं उन्नीस हजार दो सौ सोलह लोग कोरोना से ठीक हुए, चौवालीस लोगों की मौत हुई। देश में एक लाख छियालीस हजार तीन सौ तेईस अब तक चार दशमलव उनचालीस करोड़ से ज्यादा कोरोना के मामले सामने आ चुके हैं। पाँच दशमलव छब्बीस लाख लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। वर्तमान में देश में रोजाना पॉजिटिविटी रेट पाँच दशमलव अठारह फीसदी, एक्टिव रेट शून्य दशमलव तैंतीस फीसदी और रिकवरी रेट अट्ठानबे दशमलव सैंतालीस फीसदी है। अब तक सतासी दशमलव चालीस करोड़ कोविड टेस्ट किए जा चुके हैं। वहीं अब तक कोरोना वैक्सीन की दो सौ तीन दशमलव इक्कीस करोड़ डोज दी जा चुकी है। कांग्रेस के प्रमुख नेता और लोकसभा सदस्य अधीर रंजन चौधरी द्वारा भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति कहने की टिप्पणी से हड़कंप मच गया है। भाजपा कार्यकर्ताओं ने देश भर में विरोध प्रदर्शन किया। इन टिप्पणियों को लेकर संसद में भी विरोध व्यक्त किया जा रहा है। भाजपा की महिला सांसदों ने संसद परिसर में आंदोलन किया। उनके साथ केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भी विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लिया। इस अवसर पर बोलते हुए निर्मला सीतारमण ने कहा है कि अधीर रंजन चौधरी की टिप्पणी जानबूझकर यौन उत्पीड़न करने वाली थी। कांग्रेस की ओर से पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी द्वारा माफी की मांगने की मांग की गई है। उन्होंने कहा है कि सोनिया को अपनी पार्टी के सांसद को महिला के बारे में अपमानजनक तरीके से बोलने का मौका देने के लिए माफी मांगनी चाहिए। जबकि द्रौपदी महिला होने के बावजूद राष्ट्रपति का सर्वोच्च पद रखती है। उन्होंने मांग की है कि सोनिया देश की जनता के सामने माफी मांगे। पिछले कुछ दिनों में भाग्यनगर में भारी बारिश हुई। इस बारिश के चलते सड़कों, कॉलोनियों, बस्तियों, जलाशयों और नदी में जलभराव हुआ। सड़कों पर बाढ़ का पानी बहा, जनजीवन अस्त व्यस्त हुआ।
इस सप्ताह सोमवार की शाम बूंदाबांदी के साथ बारिश हुई। यह बारिश बूंदाबांदी से मूसलाधार हुई और मंगलवार की रात तक जारी रही, जिससे ग्रेटर रंगारेड्डी और विकाराबाद जिलों के कई हिस्सों में मूसलाधार बारिश हुई। आसमान फटा, शहर के उपनगरों में नाले और छोटी नदियां उफान पर रहीं। क्षेत्र में तेरह दशमलव पाँच सेंटीमीटर बारिश हुई। शहर की ज्यादातर सड़कें जलमग्न हुई। जलाशय लबालब है।